हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज मैं आपको palazzo pant cutting के कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी जो आपके बहुत ही काम आएंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम शुरू करते हैं। तो ये मैंने फैब्रिक लिया है, ये लगभग दो मीटर फैब्रिक है। दो मीटर फैब्रिक से आज मैं आपको फुल इलास्टिक वाली प्लाजो पैंट कट करके बताऊंगी। इस तरीके से आप किसी भी साइज़ की पैंट आसानी से कट कर पाओगे। इवन बिगनर्स भी किसी भी साइज़ की पैंट आसानी से कट कर सकते हैं इस तरीके के साथ। तो आप ये मेरी वीडियो एंड तक देखें। तो ये मेरे पास दो मीटर फैब्रिक है जिसे मैंने फोर साइड में फोल्ड करके इस तरीके से रखा हुआ है। ये एक, दो और ये तीन और चार। तो ऐसे मैंने इसको बिल्कुल बराबर फोल्ड करके रख लिया है। और ये जो बाहर वाली है ना, ये इसकी उल्टी साइड है, ये वाली। तो इस तरीके से आपने फैब्रिक को सेट करके रख लेना है। तो सबसे पहले ना हम अपनी पैंट में इलास्टिक का मार्जिन लेंगे। तो ऊपर वाली साइड से ना हम लगभग ढाई ढाई इंच यहाँ पे इलास्टिक का मार्जिन मार्क कर लेंगे। इस तरीके से बिल्कुल सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो ये ऊपर वाली साइड में हमारे पास इलास्टिक का मार्जिन है, इसके बारे में मैं आपको बाद में डिटेल में बताऊंगी, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ से यहाँ से हमें अपनी पैंट की लेंथ लेनी है, ऊपर से नहीं। तो इस तरीके से यहाँ इंची टेप को इस तरीके से रखेंगे और नीचे वाली साइड में ना अपनी लेंथ को मार्क कर लेंगे, जितनी भी आपने अपनी पैंट की लेंथ रखनी है। तो मुझे यहाँ पे अपनी जो पैंट की लेंथ है वो चौंतीस इंच रेडी करनी है, तो मैं यहाँ पे चौंतीस इंच पे ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लूँगी। और ये हमारे पास नीचे फोल्डिंग का मार्जिन आ गया दो इंच का। तो मान लीजिए अगर आपकी पैंट थोड़ी ज़्यादा लंबी है, चौंतीस की जगह पैंतीस इंच आपकी पैंट की लेंथ है, तो नीचे आपके पास यहाँ पे फोल्डिंग का मार्जिन नहीं बच रहा। आपने क्या करना है, जो साइड से फैब्रिक बचता है ना उसको नीचे की तरफ स्टिच करके अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ से हमें नीचे की तरफ आसन वाला मार्क मार्क करना है। तो जो हमारे पास हिप का साइज़ होता है ना, तो मान लो यहाँ पे हमारे पास हिप का साइज़ 44 इंचज़ है, तो 44 को ना हम 4 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा 11 इंच। तो हमने 11 इंच को यहाँ पे मार्क कर लेना है। हिप का जो भी आपके पास साइज़ है ना उसको आपने 4 से डिवाइड करना है। तो ये जो 44 इंचज़ मैंने हिप का साइज़ आपको बताया ना, ये लूजिंग डाल के था, यानी कि इंची टेप से जो हमने हिप का साइज़ लिया वो 41 इंचज़ था, उसमें हमने 3 इंच की लूजिंग डाली, तो ये 44 हमारा रेडी साइज़ आ गया कुर्ती का। तो आपने भी सेम इसी तरीके से मार्क करना है। जो हिप का रेडी साइज़ होता है ना उसको हमने 4 से डिवाइड करना है, जो भी हमारे पास आंसर आएगा उसे हमने यहाँ पे मार्क कर लेना है आसन के लिए।
तो ये वाला तो हमने सीधा सीधा मार्क कर लिया है। अब हमें यहाँ ऊपर से मार्क करना है कमर के लिए। इलास्टिक के लिए स्ट्रेच भी होना चाहिए पूरा फैब्रिक, उस हिसाब से हमने हिप वाले साइज़ में लूजिंग डालनी है और ये लूजिंग हमारी 44 इंचेस में डलेगी, ठीक है, क्योंकि 44 तो हमारे पास रेडी साइज़ है ना हिप का, तो उसमें हमें इलास्टिक भी डालना है, तो इलास्टिक स्ट्रेच भी होना चाहिए। उसके लिए हम यहाँ पे ना सात से आठ इंच की लूजिंग और डाल देंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे सात या आठ इंच की लूजिंग डाल देंगे ताकि इलास्टिक जो है हमारा वो अच्छे से स्ट्रेच हो सके और पैंट हमारी आसानी से ऊपर की तरफ जा सके। तो अब मैं इसमें लगभग आठ इंच की लूजिंग डाल रही हूँ और हमारे पास जो साइज़ आ जाएगा वो आ जाएगा फिफ्टी टू इंचज़। तो फिफ्टी टू हमें रेडी करना है ना ताकि इलास्टिक हमारा पूरी तरह से स्ट्रेच हो सके। तो फिफ्टी टू को हम यहाँ पे फोर से डिवाइड करेंगे, क्योंकि हमने ये फैब्रिक को फोर साइड में फोल्ड करके रखा है, इसीलिए हम फिफ्टी टू को फोर से डिवाइड करेंगे। तो फिफ्टी टू को फोर से डिवाइड करने के बाद हमारे पास जो आंसर आता है वो आता है तेरह इंच। तो हमने यहाँ पे तेरह इंच को मार्क करना है। पहले हम किनारी से ना यहाँ पे आधा आधा इंच छोड़ के ऐसे मार्क कर लेंगे, बिल्कुल बराबर बराबर ऊपर और नीचे। और अब हमें इसी वाले मार्क को से ना आगे तेरह इंच पे ऐसे मार्क कर लेना है। तो ऐसे हम यहाँ पे कमर का जो साइज़ है ना वो तेरह इंच मार्क करेंगे ऊपर वाली साइड में, और नीचे वाली साइड में भी ना हमें सेम ही तेरह इंच ऐसे ही मार्क कर लेना है। और अब हम इन दोनों मार्किंग को इस तरीके से ऐसे मिला देंगे स्केल की मदद से, ऐसे। तो अब हमें यहाँ पे थाई का मार्क करना है। तो थाई के मार्क के लिए जो हमारे पास साइज़ है ना वो है ट्वेंटी सेवन इंचज़, यानी कि इंची टेप से जो हमने नाप लिया वो ट्वेंटी सेवन इंचज़ आया। उसमें हमने कम से कम चार इंच की लूजिंग डालनी है। ट्वेंटी सेवन इंचज़ में चार इंच की लूजिंग डालेंगे तो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा इकतीस इंच रेडी। तो यहाँ पे हम थर्टी वन का हाफ लेंगे, यानी कि साढ़े पंद्रह इंच। साढ़े पंद्रह इंच को हमने यहाँ पे ऐसे मार्क कर लेना है इस तरीके से। ये हमारा रेडी आएगा यहाँ पे और यहाँ पे हमारी सिलाई आएगी। तो अब हमें थाई में भी एक्स्ट्रा मार्जिन लेना होता है। इन फ्यूचर अगर हमें पैंट लूज़ करनी पड़ जाए तो वो हम ये वाले मार्जिन से आसानी से कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे कम से कम दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे और अब हमने यहाँ से ऐसे गोलाई दे देनी है, ठीक है। ये आसन वाली गोलाई है। तो ये हमारे पैंट के फोर पार्ट्स एक साथ ही कट रहे हैं और ये फुल इलास्टिक वाली पैंट है, ये ध्यान में रखें। तो अब हमने ये जो लेंथ मार्क की थी ना अपनी पैंट की, उसको हमने ये फैब्रिक के किनारे से ना ऐसे तीन इंच आगे की तरफ मार्क कर लेना है।
ऐसे, क्योंकि जो पैंट की शेप होती है ना वो बिल्कुल स्ट्रेट आती है, तो इसको हमने ऐसे तीन इंच मार्क कर लेना है। तो अब हमें जो अपनी पैंट की मोहरी रखनी है ना वो तीन इंच से आगे रखनी है, जितनी भी आपने रखनी है। मान लो अगर आपने छः इंच पैंट की मोहरी रखनी है तो आप यहाँ पे सात इंच पे मार्क करोगे, क्योंकि आधा इंच इधर दबेगा और आधा इंच इस तरफ दबेगा। क्लियर? आपका छः इंच रेडी आ जाएगा। अगर आपने सात इंच रेडी करना है तो आपने यहाँ पे आठ इंच मार्क करना है। तो मुझे जो अपनी पैंट की मोहरी रेडी करनी है ना वो लगभग साढ़े सात इंच रेडी करनी है, तो मैं यहाँ पे साढ़े आठ इंच मार्क करूँगी। ठीक है, तो आधा इंच इधर दबेगा और आधा इंच इस तरफ दबेगा, तो हमारी साढ़े सात इंच रेडी आ जाएगी पैंट की मोहरी। तो अब हमें ये वाला स्केल यूज़ करना है। पैंट कटिंग के लिए हमेशा ये वाला स्केल यूज़ होता है, अपने ध्यान में रखना है। तो अब हमें ये मोहरी वाले मार्क को ना ये थाई वाले मार्क से ऐसे मिला देना है। इस तरीके से हम स्केल को रखेंगे तो ये थोड़ा सा शेप में भी आ जाता है ना, इसीलिए हम ये स्केल यूज़ करते हैं पैंट कटिंग के लिए। तो इस तरीके से हमने अपने दोनों मार्क्स को मिला देना है। तो अब हमें एक्स्ट्रा मार्जिन को भी मार्क कर लेना है इस तरीके से स्केल को रख के, क्योंकि हमें इन फ्यूचर अगर लूज़ करना पड़े तो थाई से ही लूज़ करना होता है, नीचे से नहीं, इसीलिए हम सिर्फ थाई में ही एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हैं। तो अब हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन भी मार्क हो चुका है। अब हमने स्केल को इस तरफ घुमा लेना है। इस तरीके से घुमा के ना अब हमें ये मोहरी वाले मार्क को ना ये वाले मार्क से ऐसे मिला देना है। इस तरीके से रखेंगे स्केल को और ऐसे मिला देंगे। तो यहाँ से भी हमारी पैंट की शेप आ गई ना। तो अब हमने फिर से स्केल को इसी तरफ घुमा लेना है ऐसे। तो अब हमें ये वाले मार्क को ना ये ऊपर वाले मार्क से मिलाना है और स्केल की सिर्फ इस गुलाई को ही मार्क करना है इस तरीके से। तो यहाँ से ऐसे घुमाने से पैंट की शेप अच्छी आती है। ठीक है, तो अब ये वाला मार्क ना हम थोड़ा ऊपर तक ले जाएंगे ऐसे। तो अब मैं नीचे की तरफ फोल्डिंग वाले मार्जिन का भी आपको बता दूं आपने कैसे मार्क करना है। इस तरीके से हमने नीचे तक इसको मिला देना है और इसको ना थोड़ा सा ऐसे तिरछा मिलाएंगे, क्योंकि जब हम फोल्ड करते हैं ना यहाँ नीचे की तरफ तो हमारा थोड़ा कम ही होता है, यहाँ ऊपर आके थोड़ा मार्जिन बढ़ जाता है, इसीलिए हम थोड़ा ट्रायंगल में लेते हैं नीचे से। तो अब मैं आपको एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देती हूँ अपनी मार्किंग के बारे में। ये हमारे पास ऊपर इलास्टिक का मार्जिन है, क्योंकि हमारा फैब्रिक दो मीटर था इसीलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा कम लिया है, ढाई इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है इलास्टिक के लिए। तो उसके बाद हमने हिप वाले साइज़ को ना फोर से डिवाइड करना है, यानी कि फोर्टी फोर इंचज़ को हम फोर से डिवाइड करेंगे और हमारे पास आंसर आएगा ग्यारह इंच। तो हमने ग्यारह इंच को यहाँ पे ना ऐसे मार्क कर देना है आसन वाले मार्क के लिए। परफेक्ट आसन का ये फॉर्मूला है, आपने ध्यान में रखना है। उसके बाद आपने जो अपनी पैंट की लेंथ लेनी है ना वो भी इसी वाली मार्किंग से लेनी है, ये वाली मार्किंग से। जितनी भी आपकी पैंट की लेंथ है उसको आप नीचे की तरफ मार्क कर लीजिए। तो उसके बाद हमने नीचे की तरफ यहाँ पे थाई का मार्क किया। तो थाई हमारे पास जो साइज़ था ना वो था ट्वेंटी सेवन इंचज़, उसमें हमने चार इंच की लूजिंग डाली तो हमारे पास इकतीस इंच हमें रेडी करनी थी थाई। तो यहाँ पे मैंने साढ़े पंद्रह इंच मार्क किया, इकतीस का आधा। तो ये हमारी परफेक्ट पैंट की मार्किंग हो चुकी है। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं।
तो अभी मैंने इलास्टिक वाले मार्जिन के बारे में आपको प्रॉपर बताना है, तो वेट कीजिए। तो ऊपर की तरफ ये जो हमने ढाई इंच मार्क किया है ना इलास्टिक का मार्जिन, ये फ्रंट के लिए तो सफिशेंट है, लेकिन बैक के लिए नहीं, क्योंकि हमें जो बैक का इलास्टिक का मार्जिन होता है ना वो थोड़ा ज़्यादा लेना होता है, क्योंकि जब हम बैठते हैं तो पैंट नीचे की तरफ खिंचती है, इसीलिए हमें बैक से ना इलास्टिक का मार्जिन थोड़ा ज़्यादा लेना होता है, उससे आपकी पैंट कभी भी पीछे से खींचेगी नहीं, इसीलिए हम बैक का मार्जिन फ्रंट से थोड़ा ज़्यादा लेते हैं। तो अब कटिंग के वक्त ये जो हमने फैब्रिक कट किया है ना साइड से, इसको हमने इस तरीके से लेना है। दो ही पार्ट लेने हैं इसके, क्योंकि फ्रंट के लिए तो ये सफिशेंट है मार्जिन। तो बैक के लिए हम इस तरीके से इसको ऊपर की तरफ रखेंगे ऐसे। तो आधा इंच आप फैब्रिक को इस तरीके से नीचे की तरफ दबा दें, क्योंकि जो सिलाइयों में आए वो कवर हो जाए। तो बैक के लिए हमें इलास्टिक का कम से कम इतना मार्जिन चाहिए होता है। वैसे ये ढाई था फ्रंट का, तो अब ये कम से कम पाँच सवा पाँच इंच हो गया है। तो हमें कम से कम बैक का जो मार्जिन है ना वो पाँच इंच कट करना होता है, क्योंकि हमारे पास जो पैंट का फैब्रिक था वो दो मीटर था, इसीलिए ये ऊपर का मार्जिन नहीं बचा। अगर ये फैब्रिक ढाई मीटर होता तो ये उसी में से निकल जाता, इसको एक्स्ट्रा अटैच करने की हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती। यहाँ से हम बिल्कुल बराबर ही लेंगे, इस तरीके से हम इसको तिरछा मार्क करेंगे। अगर आप इलास्टिक का मार्जिन ऐसे कट करेंगे तो आपको पैंट पहनने में या पैंट की स्टिचिंग करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग आएगी आपकी पैंट की। तो अब हमें इसको ऐसे कट कर देना है। तो ये सिर्फ दो ही पार्ट होने चाहिए, क्योंकि फ्रंट के लिए तो हमारे पास एक्स्ट्रा था ही। तो ये ऊपर वाले मार्जिन को बैक वाले दो पार्ट्स के साथ ऐसे स्टिच कर देंगे हम सिलाई करते वक्त। तो ऐसे हमारी ये पैंट की कटिंग हो चुकी है। अब हमने ना यहाँ पे थाई वाले मार्क पे ना एक छोटा सा कट लगा देना है, ताकि हमें निशानी रहे, हमारी सिलाई यहीं तक आनी चाहिए। और ऐसे ही छोटा सा कट ना हम नीचे मोहरी वाली साइड में भी लगा देंगे फोल्डिंग के मार्जिन के लिए, ताकि हम यहाँ से बिल्कुल बराबर फोल्ड कर सकें इसको। तो I hope आपको मेरे ये palazzo pant cutting के टिप्स एंड ट्रिक्स अच्छे लगे होंगे। तो मेरी ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें और वीडियो को Like और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.